हमें बिंदु ऋणात्मक आठ कॉमा पांच को आलेखित करना है और इसको y अक्ष के पार परावर्तित करना है। तो सबसे पहले बिंदु ऋणात्मक आठ कॉमा पांच को आलेखित करते हैं। यहां x निर्देशांक ऋणात्मक आठ है, इसलिए मैं इसको ऋणात्मक आठ पर कर देता हूं और y निर्देशांक पांच है, तो मैं इसको ऊपर बढ़ाकर पांच पर कर देता हूं। तो ये बिंदु ऋणात्मक आठ कॉमा पांच है। हम आठ स्थान बाईं ओर गए क्योंकि ये ऋणात्मक आठ है और पांच स्थान ऊपर गए क्योंकि ये धनात्मक पांच है। हमने बिंदु ऋणात्मक आठ कॉमा पांच को आलेखित कर लिया है। अब हमें y अक्ष के पार इसके परावर्तन को आलेखित करना है। ये y अक्ष है, हमें इसके पार इसको परावर्तित करना है। आप इसे ऐसे भी देख सकते हैं जैसे कि ये कोई झील हो और ये चंद्रमा हो और ये परावर्तित होकर यहां पर कहीं दिखाई देगा और y अक्ष में से ये दोनों समान दूरी पर होंगे, यानी कि आप इसको आठ स्थान दाईं ओर देखेंगे, ये धनात्मक आठ है और x अक्ष से पांच स्थान ऊपर देखेंगे तो यहां इसका परावर्तन हो गया है। ये बिंदु आठ कॉमा पांच होगा। आइए अब एक और प्रश्न करते हैं। बिंदु ऋणात्मक छह कॉमा ऋणात्मक सात x अक्ष के पार परावर्तित है। हमें बिंदु ऋणात्मक छह कॉमा ऋणात्मक सात को आलेखित करना है और x अक्ष के पार इसके परावर्तन को भी आलेखित करना है। तो बिंदु ऋणात्मक छह कॉमा ऋणात्मक सात, हम मूल बिंदु से छह स्थान बाईं ओर जाएंगे और सात स्थान नीचे जाएंगे। तो ये बिंदु ऋणात्मक छह कॉमा ऋणात्मक सात है और हमें x अक्ष के पार इसका परावर्तन करना है। तो एक बार फिर से आप मान लीजिए कि ये कोई झील है या वैसा ही कुछ है या कोई शीशा है, तो हम इसका परावर्तन कहां पर देखेंगे? हम x अक्ष के पार इसको परावर्तित कर रहे हैं। हम इसका परावर्तन x अक्ष के ऊपर समान दूरी पर ही देखेंगे। यहां बिंदु सात स्थान नीचे है और अब हम इसको x अक्ष से सात स्थान ऊपर देखेंगे। इन दोनों बिंदुओं के x निर्देशांक समान होंगे। हमने इसको x अक्ष के पार परावर्तित कर लिया है और हमारा उत्तर एकदम सही है। एक और प्रश्न करते हैं। किस अक्ष पर बिंदु B बिंदु A का परावर्तन है? बिंदु A ऋणात्मक छह कॉमा पांच है और बिंदु B छह कॉमा ऋणात्मक पांच है और ऐसा नहीं लग रहा है कि ये केवल एक अक्ष के पार परावर्तन हुआ है।
अगर मुझे इस बिंदु को y अक्ष के पार परावर्तित करना होता तो ये ठीक धनात्मक छह कॉमा पांच पर आलेखित होता। ये ठीक यहां पर आ जाता, ये यहां पर आ जाता और फिर इस बिंदु को मैं x अक्ष के पार परावर्तित करता तो ये x अक्ष से पांच स्थान नीचे आ जाता और x निर्देशांक छह होते। इसलिए a से b पर जाने के लिए पहले y अक्ष के पार परावर्तन करते और फिर x अक्ष के पार, या फिर हम पहले x अक्ष के पार परावर्तन करते तो हम यहां पर ठीक इस बिंदु ऋणात्मक छह कॉमा पांच पर होते और उसके बाद y अक्ष के पार परावर्तन करते, यानी कि ये दोनों अक्ष के पार परावर्तित हो रहा है। तो हम पहले x अक्ष और फिर y अक्ष के पार परावर्तन कर रहे हैं। वैसे हम पहले y और बाद में x अक्ष के पार भी परावर्तन कर सकते हैं। ये सही उत्तर है।